यू के में एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। दरअसल ब्रिटेन की राजधानी लंदन से चोरी हुई एक लग्जरी कार बेंटले मेलसेन Pakistan के शहर कराची में बरामद हुई है। स्थानीय मीडिया ने बताया कि गाड़ी छापेमारी के बाद बरामद की गई। गाड़ी ब्रिटेन से चुराकर Pakistan लाई गई थी। इस कार की कीमत तीन लाख डॉलर बताई जा रही है। मिली जानकारी के मुताबिक बेंटले मेलसेन की चोरी के बाद में ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी ने Pakistan अधिकारियों को बताया था कि कार कराची के रक्षा आवास प्राधिकरण क्षेत्र के एक घर में पार्क है। इसकी पुष्टि सीमा शुल्क प्रवर्तन सी ई ई ने भी की थी। ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी की जानकारी के आधार पर पुतिन ने शनिवार को छापेमारी के बाद बेंटले मेलसेन बरामद किया। Federal Board of Revenue Collectorate of Customs ने एक बयान में बताया कि ब्रिटेन की राष्ट्रीय एजेंसी से पता चला था कि एक ग्रे रंग की बेंटले मेलसेन लंदन से चोरी हो गई थी। उन्होंने ये भी बताया कि ब्रिटेन की खुफिया एजेंसी ने बताया था कि गाड़ी कराची के एक घर में पार्क किया गया है। उन्होंने बताया कि इसके बाद कार्रवाई कर कार को बरामद कर लिया गया और दो आरोपियों जमीन शफी और नवीद बिलवानी को हिरासत में ले लिया गया है। उन्होंने यह भी बताया कि एक अन्य आरोपी नावेद यामीन अभी फरार है। रिपोर्ट्स के मुताबिक कार कुछ समय पहले लंदन में चोरी हो गई थी, जिसके बाद यह कारनामे में शामिल लोगों ने पूर्वी यूरोपीय देशों के एक शीर्ष राजनयिक के दस्तावेज का इस्तेमाल करके कार को Pakistan पहुंचा दिया। वहीं अगर गाड़ी के बारे में बात करें तो ये ब्रांड की ये सबसे बड़ी और सबसे महंगी सेडान है। वहीं इसकी कीमत तीन लाख डॉलर, भारतीय करेंसी में दो करोड़ उनतालीस लाख चौबीस हज़ार सात सौ चौदह रुपये और पाकिस्तानी करेंसी में छः करोड़ सत्तावन लाख नब्बे हज़ार रुपये से ज़्यादा है। सीमा शुल्क के अधिकारियों ने बताया कि इस कार का रजिस्ट्रेशन भी फर्जी है। वहीं इसकी तस्करी के बाद तीस करोड़ से ज़्यादा की टैक्स चोरी की बात भी सीमा शुल्क की एफ I R में दर्ज की गई है। फिलहाल मामले में अभी भी जांच जारी है। अधिकारी इस पूरे गैंग का मास्टरमाइंड की तलाश में जुटे हुए हैं। Pakistan की इस हरकत से आप क्या कहना चाहेंगे? इतनी महंगी कार लंदन से चोरी कर Pakistan तक पहुंचाई गई। इतनी महंगी कार को लंदन से Pakistan तक कैसे पहुंचाया गया? आप क्या कहना चाहेंगे? comment बॉक्स में ज़रूर बताएं।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।